Hello everyone, welcome back to my channel start with art. So आज की जो वीडियो है इसमें हम करने वाले हैं basically modern trends in Indian art, जो fine Arts का syllabus है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस। ठीक है, इससे पहले मैंने दो वीडियोस बना दी हैं जिसमें मैंने, अ, CUET का जो fine Arts का syllabus है, फर्स्ट वीडियो में कुछ कमर्शियल Arts के क्वेश्चंस थे, mcqs थे बेसिकली, एंड सेकंड वीडियो में जो थे वो ग्राफिक प्रिंट्स के क्वेश्चन थे। तो अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो पहले आप उसको देख लेना, उसके बाद ये वीडियो देखना। MODERN trends in Indian art के कुछ mcqs जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं या इस टाइप के mcqs उनसे बन सकते हैं, ठीक है, जो भी syllabus दिया गया है CUET का। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, the famous painting of fairy tales from Purvapalli is painted by. जो फेमस पेंटिंग है फेरी टेल्स, जो कि कहाँ से है, पूर्वपल्ली से, उसको किसने पेंट किया है? तो इसका आंसर है के जी सुब्रमण्यम। के जी सुब्रमण्यम ने उनको पेंट किया है। जो पेंटिंग है फेरी टेल्स ऑफ पूर्वपल्ली, ये एक पेंटिंग है, कैसे, कौन से मीडियम में बनाई गई है, वाटर एंड ऑयल कलर्स। ठीक है, मैं mcqs के साथ साथ इनका डिस्क्रिप्शन इसलिए दे रही हूँ ताकि अगर उस एमसीक्यू से रिलेटेड कोई और चीज़ पूछी जाए, उस टॉपिक से रिलेटेड कोई और चीज़ पूछ ली जाए, कोई और एमसीक्यू आ जाए, तो आप इजीली सॉल्व कर सको। अब जैसे हम ये जो डिस्क्रिप्शन पढ़ने वाले हैं इस पेंटिंग के बारे में, इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे और ये आपका syllabus है CUET का fine Arts का। ठीक है, तो इस तरीके के mcqs आपके इजीली तैयार हो जाएंगे और आपके दिमाग में भी सेट हो जाएंगे कि क्या आपने पढ़ा था। फेरी टेल्स ऑफ पूर्वपल्ली जो पेंटिंग है किस मीडियम में बनाई गई है, वाटर एंड ऑयल कलर्स, और किस पे बनाई गई है, एक्रेलिक शीट पे। ठीक है, और किसके द्वारा क्रिएट की गई है, के जी सुब्रमण्यम। 1986 में बनाई गई है ये पेंटिंग। ठीक है, तो तीन चार क्वेश्चन तैयार हो गए कि किसने बनाई, के जी सुब्रमण्यम ने, कब बनाई, 1986 में, कौन से मीडियम में बनाई है, वाटर और ऑयल कलर, और किस पे बनाई है, एक्रेलिक शीट पे। ठीक है, नेक्स्ट है the title refers to his home in Purvapalli. जो टाइटल है कि fairy tales of Purvapalli, Purvapalli जो है उनका घर है, शांति निकेतन में एक लोकेलिटी है जो कि वेस्ट बंगाल में है शांति निकेतन। ठीक है, तो यहाँ पर टाइटल पूछ सकते हैं कि टाइटल क्यों है, तो लोकेलिटी है शांति निकेतन में। नेक्स्ट है his imaginary landscape consist of a strange world in which birds and animals rub shoulders with human. अब यहाँ पर डिस्क्रिप्शन है कि उनका जो इमेजिनरी लैंडस्केप है उसमें एक स्ट्रेंज वर्ल्ड दिखाया गया है जिसमें कि बर्ड्स और एनिमल्स एक दूसरे के शोल्डर को रब कर रहे हैं with humans, which hint at a bond between man and nature, जिससे ये पता चलता है कि एक मैन और नेचर के बीच में बॉन्ड है। ठीक है, there are unusual trees that grow feathers in place of leaves. कुछ ऐसे अनयूजुअल ट्रीज दिखाए गए हैं, जैसे कि आप पेंटिंग में भी देख सकते हैं, कुछ ऐसे कॉर्नर में जो देख रहे हो कि कुछ ऐसे अनयूजुअल ट्री हैं जिसमें फेदर्स आ रहे हैं इंस्टेड ऑफ लीव्स। ये जो पेंटिंग, अ, का स्टाइल है ये जो है स्केचिंग और कलर्स हैं। ठीक है, क्विक ब्रश स्ट्रोक्स इस पर लगाए गए हैं। ठीक है, पेंटिंग का स्टाइल भी पूछ सकते हैं, तो स्केचिंग और कलर्स हैं सिंपल, और क्विक ब्रश स्ट्रोक्स इसमें लगाए गए हैं। तो पैलेट रिमेन्स अर्दी, पैलेट पूछ सकते हैं कि क्या कौन से कलर्स आपको दिख रहे हैं, तो अर्दी कलर्स हैं इसमें, ऑकर है, ग्रीन है, ब्राउन कलर है। ठीक है, ये सारे अर्दी कलर्स होते हैं।
The male and female figures on the top remind us of urban folk art like the Kalighat painting of Bengal School of Art. और जो मेल और फीमेल फिगर है टॉप में, उससे हमें पता चलता है कि ये मतलब वो हमें याद दिलाता है बेसिकली कालीघाट फोक आर्ट की, जो कि बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट की पेंटिंग्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in paintings of which of these artist the Marxist ideology is reflected. Marxist ideology reflect होती है कौन से आर्टिस्ट की पेंटिंग्स में से, ठीक है। तो इसका आंसर है सोमनाथ होर। सोमनाथ होर्स की जो इंटेंस प्रैक्टिस है वो दिखती है हमें उनके पेंटिंग में, प्रिंट मेकिंग में और स्कल्पचर में। But he was interested in human suffering brought by war, famine, other devastating occurrences. जैसे कि हमने क्वेश्चन पढ़ा है कि मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी की कौन सी पेंट मतलब किसकी थी, तो सोमनाथ होर की थी, ठीक है। उनको किस में इंटरेस्ट था, ह्यूमन सफरिंग्स जो कि वॉर के द्वारा आई गई हैं, तो उस टाइप की वो पेंटिंग्स बनाने में मतलब इमोशनली कनेक्ट करने में लोगों से ज़्यादा इंटरेस्टेड होते थे, क्योंकि इस टाइप की जो टॉपिक्स हैं बेसिकली कि सफरिंग हो रखी है, ह्यूमन सफरिंग हो रखी है, फेमाइन आ गया, इससे बहुत ज़्यादा करुणा एक पेंटिंग से निकलती है, ठीक है। तो इनके जो इंटरेस्ट थे बेसिकली इसी चीज़ में थे। Somnath Hore who was born in Bangladesh, ये बांग्लादेश में बॉर्न हुए थे, was greatly affected by the violence he experience growing up in a colonist state. उन्होंने जो है ग्रेटली वॉयलेंस एक्सपीरियंस की थी जब वो कॉलोनिस्ट स्टेट में बड़े हुए थे। Events like the 1943 Bengal famine and the peasant movement of Tebhaga of 1946 galvanized his work which emaciated human forms in chaotic situations. तो Bengal famine and the peasant movement जो तेभागा में हुआ था 1946 में, 1943 में बंगाल फेमाइन, तो इससे इनके वर्क्स काफ़ी ज़्यादा निकल कर आए हैं, जिन्हों जिसमें इन्होंने एमिसिएटेड ह्यूमन फॉर्म्स को दिखाया है और क्योटिक सिचुएशंस यानी कि बहुत ज़्यादा अफरा तफरी वाली चीज़ें या फिर सिचुएशंस ऐसी जो हैं वो दिखाई गई हैं। He was also involve with socialist politics, ये सोशलिस्ट पॉलिटिक्स के साथ भी इन्वॉल्व है, एंड आइडियोलॉजिकल फॉलोड मार्क्सिज्म, जो मार्क्सिस्ट का या मार्क्सिज्म है, ये ये जो कंसेप्ट है ये कार्ल मार्क्स ने दिया था सबसे पहले, तो ये उसी आइडियोलॉजी को फॉलो करते थे, जिसमें कि बेसिकली ये एक तरीके से मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी ऐसी है कि इसमें सोसाइटी में जो ये डिस्ट्रीब्यूशन होता है ना, पुअर का, रिच का, इनकी इकोनॉमिकल कंडीशंस का, जो वर्कर्स को पेमेंट वगैरह की जाती है, तो ये बहुत ज़्यादा अजीब है, ठीक है। तो ये एक तरीके से मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी है, and this combined with his anti colonial focus on his paintings made him a modern modernist icon of the Indian subcontinent. और इन्होंने जो है एंटी कॉलोनियल पेंटिंग्स बनाई हैं, जिसकी वजह से ये मॉडर्निस्ट आइकन बन चुके हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट। बाकी की जो आर्टिस्ट है एम एफ हुसैन, jamni Roy, ठीक है, इनके बारे में भी हम पढ़ते हैं थोड़ा थोड़ा सा, ताकि आपके जो है MODERN trends in Indian arts के कुछ टॉपिक्स क्लियर हो जाएं। Most of his paintings included boldness and vibrant use of colours executed in a modified cubist style. जो एम एफ हुसैन है उनका जो स्टाइल है वो क्यूबिस्ट स्टाइल है, वाइब्रेंट कलर्स के लगाते हैं, ठीक है, बोल्ड कलर्स लगाते हैं, which was invented by the renowned artist Pablo Picasso. Cubist style जो कि पैब्लो पिकासो ने इन्वेंट किया था।
The cubist style stresses abstract thoughts and structure. जो क्यूबिस्ट स्टाइल है उसमें हम बात कर सकते हैं कि एब्स्ट्रैक्ट जो थॉट्स होते हैं, ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट स्ट्रक्चर जो होते हैं उससे रिलेटेड है ये, उसमें उसी पर ज़्यादा फोकस किया जाता है। He was called the Picasso of by Forbes magazine. जो एम एफ हुसैन है उनको पिकासो कहा जाता है फॉर्बिस मैगजीन के द्वारा। Some of his famous works are Mother Teresa, इनके जो फेमस वर्क्स हैं mother Teresa, ये CUET के syllabus में भी है। Bharat Mata, Madhuri Dixit, battle of Ganga Yamuna, Hindu deities etcetera, ठीक है। ये इतना डिस्क्रिप्शन एम एफ हुसैन के बारे में। अभी हमने सोमनाथ होर के बारे में भी पढ़ लिया। अब हम पढ़ते हैं jamni Roy के बारे में थोड़ा सा। He was one of the revivalist of the Bengal school of art. ये जो jamni Roy थे ये सब, अ, मतलब एक बंगाल स्कूल ऑफ Art के रिवाइवलिस्ट थे। He was one of most famous pupils of Rabindranath Tagore. Pupil होता है एक तरीके से शिष्य, तो jamni Roy रविंद्रनाथ टैगोर के मोस्ट फेमस प्यूपल्स थे। His paintings mainly focuses on India's folklore and rural ethos which can reach out to a wide range of public. जो उनकी पेंटिंग्स हैं jamni Roy की, वो इंडियन फोकलोर पे और रूरल मतलब रूरल, रूरल एरियाज़ के, अ, जो टॉपिक्स हैं उनको दिखाती हैं, जिसकी वजह से वो वाइड रेंज तक पहुंच पाए पब्लिक की। He adopted the Kalighat style of painting. उन्होंने Kalighat style of painting adopt किया, which has unique features like big eyes, round faces. तो आप कालीघाट, अ, स्टाइल ऑफ पेंटिंग के फीचर्स भी देख लो यहाँ पर, big eyes, round faces, curved bodies, vibrant colours. He was honoured with the prestigious Padma Bhushan in 1943। ठीक है, ये क्वेश्चन आ सकता है कि jamni Roy को कब पद्म भूषण मिला, नाइनटीन फोर्टी थ्री में, अ, फिफ्टी फोर में, और, अ, क्या मिला, पद्म भूषण मिला इनको, ठीक है। और उन्होंने कौन सा स्टाइल अडॉप्ट किया, कालीघाट स्टाइल ऑफ पेंटिंग, जो कि जिसके अन-, उसके फीचर्स हैं big eyes, round face, curved bodies and vibrant colours, ठीक है। Some of his notable works include Bride. इनके कुछ jamni Roy के कुछ नोटेबल वर्क्स हैं Bride and Two Companies, Jesus Christ. इसमें से काफ़ी सारे mcqs बन सकते हैं, इसीलिए मैं आपको ये सब चीज़ें पढ़ा रही हूँ। तो mcqs सिर्फ कुछ भी आ सकता है, आपके पास इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, ठीक है। तो आप कितने भी mcqs कवर कर लो, लेकिन क्या है कि जब तक आपके पास टॉपिक की क्लियरेंस नहीं होगी तो आप नहीं कर पाओगे। तो अभी हम साथ में ये सब चीज़ें भी पढ़ते जाएंगे, जो जो mcqs के अदर, अम, अदर ऑप्शंस हैं उनके बारे में भी थोड़ा-थोड़ा पढ़ते जाएंगे, ठीक है। उनके कुछ नोटेबल वर्क्स हैं ब्राइड एंड टू कंपनीज, ठीक है, जीसस क्राइस्ट, माँ दुर्गा विद लिटिल गणेशा। तो इनको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ो कि क्या-क्या पेंटिंग्स हैं, अ, jamni Roy की, जीसस क्राइस्ट, माँ Durga with little Ganesha, black horse etcetera, bride and two companies, ठीक है। Uh, Jamini Roy's rejection of then modern style of painting and his interest in the realm of Bengali folk paintings marked a new beginning in the history of modern art. इन्होंने जो है रिजेक्ट किया था मॉडर्न स्टाइल ऑफ पेंटिंग को, और इनका जो इंटरेस्ट है वो बंगाली फोक पेंटिंग्स में था, जिसकी वजह से न्यू बिगनिंग हुई MODERN Indian art में, हिस्ट्री ऑफ MODERN Art में, ठीक है। अभी हमने कृष्णा रेड्डी के बारे में भी पढ़ा था लास्ट वीडियो में, हमने ग्राफिक प्रिंट्स जब पढ़े थे, तो एक बार थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं। वर्लपूल जो है उन्होंने प्रिंट बनाया जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रिंट है। वर्लपूल कृष्णा रेड्डी ने बनाया था 1963 में, ठीक है। वो कैप्टिवेटिंग है क्योंकि उसमें काफ़ी सारे शेड्स ऑफ ब्लू हैं, ठीक है। पावरफुल वेब डिज़ाइन क्रिएट करता है। रिजल्ट है नई टेक्निक्स का जो प्रिंट मेकिंग में उन्होंने विस्कोसिटी प्रिंटिंग टेक्निक से ये बनाया है।
और ये मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम ऑफ आर्ट में है, न्यूयॉर्क यूएसए। आई होप आपको थोड़ा सा रिविजन हो गया होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of these paintings photo realism was used? Photo realism use किया गया था, कौन सी ऐसी पेंटिंग है? तो इसका आंसर है बापू, ऑप्शन सी।
सो जो बापू पेंटिंग है इसमें फोटो रियलिज्म यूज़ किया गया है एंड ये जो हैं इसके आर्टिस्ट हैं अतुल धोडिया, ठीक है। बापू जो पेंटिंग है ये आर्टिस्ट अतुल धोडिया ने बनाई है। ये फोटो रियलिज्म एक ऐसी टेक्निक होती है जिसमें हम फोटोग्राफ को स्टडी करते हैं, ठीक है, और उससे फिर हम पेंटिंग बनाते हैं, ठीक है। एंड uh, जो पिक्चर है बापू वो डिपिक्ट करती है महात्मा गांधी को इन द बैकग्राउंड। जैसे कि आप पिक्चर में भी यहाँ पर साइड में जो पेंटिंग है इसमें देख सकते हो कि महात्मा गांधी जी बैकग्राउंड में खड़े हैं और उसके आगे एक फिगर बैठी है fully covered with a blanket may be due to cold, cold की वजह से जो कि ब्लैंकेट से कवर्ड है। The figure is with a dog, जो फिगर है उसके साथ एक डॉग भी है, यानी कि कुत्ता भी बैठा है उस फिगर के साथ। The picture tries to convey that both are homeless and are companions of each other. जो ये पिक्चर है ये दिखाने की कोशिश करती है कि दोनों ही होमलेस हैं, मतलब दोनों के पास कोई घर नहीं है एंड ये दोनों एक दूसरे के साथ ही हैं। The artist provokes us into recognition of political asymmetries and oppressive norms as the Mahatma Gandhi did, but the Mahatma Gandhi also taught us to recognize the pain of others. जो आर्टिस्ट है यहाँ पर प्रोवोक करता है हमारे अंदर एक अच्छा जगाता है इस तरीके की कि पॉलिटिकल एसिमेट्रीज हैं कितनी ज़्यादा और ऑप्रेसिव नॉर्म्स हैं, मतलब इनकी सिचुएशन को देख के ऐसा लगता है कि कितना ज़्यादा इनके ऊपर ऑपरेशन है। और महात्मा गांधी जो है यहाँ पर हमें ये भी सिखाते हैं कि दूसरे का पेन कैसे रिकॉग्नाइज करना है, क्योंकि वो इस तरीके से उनको देख रहे हैं कि आपको ये ईजिली फील हो सकता है पेंटिंग में। जो पिक्चर है ये नाउ प्रिजर्व की गई है रेने ब्लॉक गैलरी में जो कि न्यूयॉर्क में है। तो ये पेंटिंग जो है रेने ब्लॉक गैलरी में है न्यूयॉर्क में, ठीक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following paintings the Bengal famine of 1943 has been depicted? ऐसी कौन सी पेंटिंग्स हैं इसमें से जिसमें बंगाल फेमाइन डिपिक्ट किया गया है जो कि 1943 में आया था? ठीक है, सो उस पेंटिंग का नाम है चिल्ड्रन।
सो ये पेंटिंग जो है चिल्ड्रन, जिसमें आ, हमने बात की कि बंगाल फेमाइन जो है उसके ऊपर बनी हुई है ये। तो बंगाल फेमाइन जो 1943 में आया था, जो कि सोमनाथ होर ने ये पेंटिंग बनाई है। हमने अभी लास्ट उसमें पढ़ा था, लास्ट टू लास्ट क्वेश्चन में। This is a graphic print on the paper done with monochromatic etching with aquant aquatint made by Somnath Hore, ठीक है। ये ग्राफिक प्रिंट है जो चिल्ड्रन पेंटिंग है, जैसे कि आप देख सकते हो कि ये ग्राफिक प्रिंट है जो कि पेपर पर बनाई गई है, मोनोक्रोमेटिक एचिंग इसमें करी गई है with aquatint made by Somnath Hore, aquatint से जो कि सोमनाथ होर ने बनाया था। Experience of the Bengal famine of 1943 left a lasting impression on him. उन्होंने जो है ये पेंटिंग इसीलिए बनाई क्योंकि इम्प्रेशन उस बंगाल फेमाइन का उनके ऊपर ज़्यादा ही पड़ गया था, प्रभाव पड़ गया था। His early sketches and drawings were spot and live drawings of helpless victims of the famine. उनके जो अर्ली स्केचेस आपको देखने के लिए मिलेंगे, ड्राइंग्स आपको देखने के लिए मिलेंगी, उससे हमें ये पता चलता है कि उन्होंने helpless victims of the famine के ऊपर काफ़ी ज़्यादा काम किया है। सफरिंग, डाइंग पीजेंट्स, ये टॉपिक रहे हैं बेसिकली उनके।
अर्ली स्केचेस और ड्राइंग्स के, suffering and dying peasants, sick and infirm destitute, जो गरीब लोग हैं, बीमार लोग हैं, जिनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस हो रही हैं, portraits of man, women, children, animals, उनकी दशा को दिखाया गया है बेसिकली, ठीक है, उनके स्केचेस में, उनकी ड्राइंग्स में, जो उनके अर्ली स्केचेस ड्राइंग्स हैं। इस पेंटिंग में images of children were taken from the experience of the famine of 1943। जो ये इमेज है चिल्ड्रन की ली गई हैं जो उन्होंने एक्सपीरियंस किया था 1943 के फेमाइन में, which was etched in his memory, जो उनके दिमाग में छप गया था। There are 5 standing figures having no background, 5 standing figure है, कोई बैकग्राउंड नहीं है। इस पेंटिंग का डिस्क्रिप्शन है ये, figures are linear each with skeletal torso of a huge malaria spleen. जो फिगर्स हैं वो बहुत ज़्यादा लीनियर हैं, लाइन का यूज़ करके बनाई गई हैं। स्केलेटल टोर्सो दिखाया गया है, huge malaria spleen and a rib cage for the thorax, rib cage भी दिखाई गई है। Supporting a huge skull with a small face, एक ह्यूज स्कल है, छोटा सा फेस दिखाया गया है। Whole body seen resting on two stick like legs, ऐसा लग रहा है कि पूरा का पूरा जो शरीर है वो सिर्फ दो बहुत ही पतली स्टिक जैसी जो है टांगों पर खड़ा हुआ है। The effect of malnutrition can be visible clearly in the narrative. जो माल न्यूट्रिशन है वो दिखाया गया है कि बच्चों को जो है उनका पोषण अच्छे से नहीं हुआ है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं। There is a sense of a lot of pain and suffering in the picture. जो एक भावना होती है ना कि पेन और सफरिंग वो लोग फील कर रहे हैं, वो इस पिक प्रिंट में आपको ईजिली देखने के लिए मिल सकती है। सोमनाथ होर अदर आर्टवर्क जो है, peasant meeting, wounded animal, the child, mother with child, mourners and the unclad beggar, famine etcetera. तो ये इनकी अदर पेंटिंग्स के नाम भी आप याद कर लेना, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है कि कौन सी पेंटिंग सोमनाथ होर ने बनाई है। तो एक तो ये हो गई चिल्ड्रन, दूसरी हो गई पेजेंट्स मीटिंग, ठीक है, तीसरी हो गई wounded animal and the child, wounded animal and the child, mother with child और mourners and the unclad beggar famine etcetera. So topics भी कुछ कुछ इस तरीके के ही हैं ना, जो फेमाइन से रिलेटेड हैं, जो सफरिंग से रिलेटेड हैं, तो आपको इजीली पता चल जाएगा कि ये सोमनाथ होर की पेंटिंग है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the main theme of the painting of the modern school of art was. Main theme बताना है, जो मॉडर्न स्कूल ऑफ आर्ट की पेंटिंग्स का मेन थीम क्या था? रूरल लाइफ को वो लोग डिपिक्ट करते थे, ठीक है, रूरल लाइफ।
सो इसमें जैसे कि जो थीम्स हैं रूरल, रूरल इंडिया के जो थीम्स हैं, the modern Indian art, the subject matter in painting and sculpture was drawn mainly from rural India. This is the case even with the Bombay Progressive and the Calcutta group during the 1940s and 1950s. तो यही सेम केस, यानी कि इसी तरीके का बॉम्बे प्रोग्रेसिव और कैलकाटा ग्रुप ने काम किया है 1940s में और 1950s में रूरल इंडिया को लेकर। City and urban life rarely appeared in the works of Indian artist. City life को उन्होंने बहुत कम दिखाया है। Perhaps it was felt that honest India lives in villages. और ऐसा महसूस होता है कि जो एक सच्चा भारत का हिंदुस्तान है वो सिर्फ कहाँ पर रहता है, गाँव में रहता है। The Indian artist of the nineteen forties and nineteen fifties rarely looked at their immediate culture milieu. और जो इंडियन आर्टिस्ट है नाइनटीन फोर्टीज़ और फिफ्टीज़ के, उन्होंने अपने कल्चर को बहुत कम देखा है, ठीक है। Paintings of Jamini Roy, Amrita Sher gill, Chitta Prasad, Somnath Hore and Krishna Reddy are some of the best instances of this rural theme. So हमने इन्हीं सारे आर्टिस्ट के बारे में थोड़ा थोड़ा पढ़ा है। आपको जो मैंने पढ़ाया है उसके थोड़े थोड़े नोट्स बना लीजिएगा छोटे छोटे। अगर आप ज़्यादा भी नहीं स्टडी कर रहे हैं, थोड़ा भी पढ़ रहे हैं, तब भी आपके बहुत सारे mcqs जो हैं क्लियर हो जाएंगे। तो ये जो पेंटिंग्स हैं jamni Roy की, Amrita Sher gill की, चित्त प्रसाद, सोमनाथ और कृष्णा रेड्डी की, सबसे ज़्यादा अच्छे एग्जाम्पल्स हैं। अगर कभी रूरल थीम्स की बात हो तो आपको इन्हीं पे टिक करना है, ठीक।
नेक्स्ट है the famous painting of Whirlpool is painted by. अगर आपने लास्ट वीडियो देखी होगी तो इसका आंसर आप इजीली, अ, जो है बता दोगे। तो फेमस पेंटिंग वर्लपूल किसके द्वारा बनाई गई है? कृष्णा रेड्डी के द्वारा, ठीक है। इसके बारे में वहाँ पर डिटेल डिस्क्रिप्शन है।
सो ये जो पेंटिंग है वर्लपूल, इसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन दे चुकी हूँ, ठीक है। हम जो यहाँ पर हैं बाकी के, जैसे कि ज्योति भट्ट, ज्योति, ज्योतिन्द्र महाशंकर भट्ट, इनका पूरा नाम है Jyotindra Mahashankar Bhatt, better known as Jyoti Bhatt, Jyoti Bhatt के नाम से जानी जाती हैं। She is an Indian artist best known for his modernist work in painting and print making of rural India culture. ठीक है, इंडियन आर्टिस्ट हैं ये, अपने मॉडर्निस्ट वर्क के लिए जानी जाती हैं पेंटिंग्स में and print making of rural India culture. इन्होंने प्रिंट मेकिंग, अ, प्रिंट, प्रिंट्स बनाए हैं बेसिकली रूरल इंडिया कल्चर के, ठीक है। और उनकी जो पेंटिंग हमने पढ़ी है वो पेंटिंग कौन सी थी? देवी पेंटिंग, ठीक है। फेमस पेंटिंग्स जो है इनकी मदर की और चाइल्ड की, outsider rural house, south Gujarat, queen of heart, woman with parrot etcetera, ये इनकी फेमस पेंटिंग्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिस्ट जो है हमारे पास यहाँ पर है अनुपम सूद। अनुपम सूद जो है उन्होंने प्रिंट मेकिंग स्टडी की है कहाँ से? Slade school of fine art, university college London. So ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि थोड़ा सा डिफरेंट है। अनुपम सूद ने कहाँ से पढ़ाई करी है? School of fine arts, university college London, early nineteen seventies में। When she returned, uh, to India, she was drawn to its everyday reality. Apart from her deep interest in social problems faced by people belonging to marginalized communities in society, she was keen to understand them artistically. Off Walls is one of her most celebrated artwork. तो ये जो इन्होंने मतलब इन, इनका जो इंटरेस्ट है बेसिकली ये जो सारे आर्टिस्ट हैं इन सबका इंटरेस्ट रूरल थीम्स में है, लोगों की प्रॉब्लम्स में है कि किस तरीके से उन्होंने उस टाइम पे, क्योंकि उस टाइम पे क्या था कि लोग गुजर ही इन सब चीज़ों से रहे थे, फेस ही ये सब चीज़ें कर रहे थे, तो लोग ज़्यादातर अपनी पेंटिंग्स में इन्हीं चीज़ों को दिखाने की कोशिश करते थे ताकि वो लोगों से इमोशनली कनेक्ट कर पाएँ। तो इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्क है जो मैंने लास्ट, अ, वीडियो में भी पढ़ाया आपको, ऑफ वॉल्स, इनका सबसे ज़्यादा सेलिब्रेटेड वर्क है जिसमें कि एक, अ, लेडी बैठी है जिनका चेहरा नहीं बनाया गया और उनके आगे जो एक, अ, डेड मैन है जिनकी सिर्फ टांगें दिखा रखी है, जिससे ये पता चलता है कि वो जो लेडी है उसका सारा संसार ख़त्म हो चुका है, उसका इस सोसाइटी में रहने के लिए अब मतलब कोई कुछ नहीं बचा, तो वो बहुत ज़्यादा, अ, दुखी दिखाई गई हैं, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा पुअर दिखाई गई हैं। तो ऑफ वॉल्स उस पेंटिंग का नाम है, टूटी हुई दीवार के आगे वो बैठी हैं। तो ये अनुपम सूद की पेंटिंग है एंड काफ़ी ज़्यादा इनका भी जो इंटरेस्ट था वो सोशल प्रॉब्लम्स में ही था। नेक्स्ट आर्टिस्ट है हमारे पास Amrita Shergill. She was an Hungarian Indian painter. Amrita Shergill जो थी एक हंगेरियन इंडियन पेंटर थी, ठीक है। One of the influential women in the field of modern art. She was one of the influential womens, ठीक है। सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया है इन्होंने MODERN Art में। बहुत ही कम एज के लिए ये जीती, ऑलमोस्ट ट्वेंटी एट ईयर्स के लिए। उसकी ट्वेंटी एट ईयर्स में ही इन्होंने जो काम किया उसकी वजह से ही फेमस है। उसके बाद इनकी डेथ हो गई थी, ठीक है। Her works mainly focuses on the lives of women, feminism and people suffering from poverty. इनके जो टॉपिक्स होते थे, फेमिनिज्म होता था, people suffering from poverty. She blended the western influence with the Indian culture. उन्होंने ब्लेंड किया है वेस्टर्न इन्फ्लुएंस को इंडियन कल्चर के साथ, ठीक है। उनके कुछ जो फेमस वर्क है, हल्दी ग्राइंड था, young girls, two womens, bride toilet, bride's toilet, Sumer, Brahmachari etcetera, ये इनके फेमस वर्क हैं, ठीक है। इनसे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर आएंगे क्योंकि आपके syllabus में है, तो इनकी पेंटिंग्स के नाम अच्छे से पढ़ लेना कि किस आर्टिस्ट ने कौन सी कौन सी पेंटिंग्स बनाई हैं। फेमस पेंटिंग्स मैंने आपको ऑलरेडी बताती जा रही हूँ, जो जो आर्टिस्ट आते जा रहे हैं, ठीक है। काफ़ी सारे आर्टिस्ट हमने कवर कर लिए हैं, तो इनके थोड़े थोड़े नोट्स बना लेना अपने, ताकि आपको एट द एग्जाम के टाइम पे इन चीज़ों में कन्फ्यूजन ना हो या फिर आप ईजिली क्लियर कर सको।
नेक्स्ट है which of the following painting is referred as modern Madonna. Modern Madonna के नाम से कौन सी ऐसी पेंटिंग है जो जानी जाती है, ठीक है। सो इसका आंसर है Mother Teresa. Mother Teresa is referred as modern Madonna. Next question, कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस भी आपके पास आ सकते हैं, ठीक है। आपको जो है ए बी सी डी करके पेंटर्स दे रखे हैं, वन टू थ्री फोर करके पेंटिंग्स दे रखी हैं। अब ए बी सी डी जो है आपको मैच करना है ए के साथ कौन से नंबर पर, मतलब जैसे सोमनाथ होर है, ठीक है, तो सोमनाथ होर की पेंटिंग कौन सी है इसमें से, चिल्ड्रन। कृष्णा रेड्डी की पेंटिंग वर्लपूल। अगर आपको एक या दो पेंटिंग भी पता है ना तो भी आप ऐसे जो क्वेश्चन होते हैं ना मैच द फॉलोइंग सॉल्व कर सकते हो। अब जैसे आपको पता है कृष्णा रेड्डी ने वर्लपूल बनाई है तो बी का थ्री हो गया। अब आपको चेक करना है इन सारे ऑप्शंस में से कि बी का थ्री कौन से कॉलम में जा रहा है। ए में बी का टू है, आप श्योर हो कि कृष्णा रेड्डी ने वर्लपूल बनाई है, ए में नहीं है, बी में भी नहीं है, ऑप्शन सी में है बी का थ्री। तो यहीं से आपको पता चल जाएगा कि आपका जो आंसर है वो सही है। और एम एफ हुसैन ने mother Teresa बनाई है तो सी का टू होना चाहिए, तो यहाँ पर बिल्कुल सही है सी का टू, ठीक है। सोमनाथ होर ने चिल्ड्रन बनाई है और Amrita Sher gill ने हल्दी ग्राइंडर। सो इसका ऑप्शन है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following artist was inspired by tantric philosophy. इस क्वेश्चन को भी हमने पढ़ा था, ऐसा ही कुछ क्वेश्चन था, ठीक है। इसमें से कौन सा आर्टिस्ट है जो तांत्रिक फिलोसफी से इंस्पायर्ड है? ज्योति भट्ट। ज्योति भट्ट इसका राइट आंसर।
सो जो ज्योति भट्ट हैं उन्होंने पेंटिंग स्टडी की है, प्रिंट मेकिंग स्टडी की है, फोटोग्राफी स्टडी की है, और जो है इनके जो मेंटर हैं वो जो है के जी सुब्रमण्यम, ठीक है। के जी सुब्रमण्यम को ये अपना मेंटर मानती हैं और ये जो है तांत्रिक स्टाइल से, अ, इन्फ्लुएंस्ड हैं and carved out an artistic language based on folk traditions, popular rural practices को इन्होंने लेकर काम किया है। उनके जो वर्क हैं वो ऑक्यूपाई करते हैं एक balance between modernity and past tradition, ठीक है, ट्रेडिशनैलिटी एंड मॉडर्निटी में एक बैलेंस क्रिएट करते हैं इनके वर्क्स। इनको जो है पद्मश्री से ऑनर किया गया था 2019 में ज्योति भट्ट को, जो कि अभी रिसेंटली यानी कि 2019 में इनको ऑनर किया गया है। ये जो है ललित कला अकेडमी की फेलोज हैं और देवी जो है इनका सबसे इम्पॉर्टेंट या पॉपुलर ग्राफिक प्रिंट्स वर्क्स में से एक है।
लास्ट क्वेश्चन है, who is called as the father of modern Indian sculpture. बहुत ईजी क्वेश्चन है कि father of modern Indian sculpture किसको कहा जाता है, ठीक है। तो गाइज इस तरीके के क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, father of Indian modern sculpture या फिर कॉन्स्टिट्यूशन की पेंटिंग्स किसने पेंट की हैं, तो कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनको जो थोड़े बेसिक हैं और जो कॉमन है उनको आप पढ़ लेना अच्छे से। Father of modern Indian sculpture जो है रामकिंकर बैज को कहा जाता है, ठीक है।
अब हम थोड़ा सा पढ़ते हैं रामकिंकर बैज के बारे में। रामकिंकर बैज जो हैं कंसिडर किए जाते हैं फर्स्ट मॉडर्न स्कल्पचर, ठीक है, मॉडर्न स्कल्पचर और फादर ऑफ मॉडर्न स्कल्पचर भी कहे जाते हैं। बैज जो थे स्टूडेंट थे कला भवन के शांति निकेतन से, इन्होंने पढ़ाई की है। And there his initial days were experimental, उनके जो इनिशियल डेज थे बहुत ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल थे। उन्होंने बहुत सारे मीडियम्स में काम किया जैसे कि वाटर कलर, ऑयल पेंट्स, और ये भी बहुत सारे अलग-अलग स्टाइल में काम किया उन्होंने, ठीक है। दूसरे स्टूडेंट्स की तरह जैसे शांति निकेतन में उन्होंने भी वॉश में, वॉश टेक्निक में काम किया है, गॉश टेक्निक में काम किया है, ठीक है। He too followed the soft and slender style of the Bengal school of art. उन्होंने भी सॉफ्ट और स्लेंडर स्टाइल को फॉलो किया है जो भाई बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट का स्टाइल था। रामकिंकर बैज जो थे वो नए तरीके से मॉडर्निज्म में उभर कर आए with his distinct use of abstract thoughts in his sculptures like Sujata. इनके जो कुछ फेमस स्कल्पचर्स है उसमें एब्स्ट्रैक्ट थॉट्स इन्होंने दिखाए हैं। सुजाता हो गया, लैम्प स्टैंड हो गया, संथाल फैमिली हो गया, कॉल ऑफ मिल। तो ये कुछ रामकिंकर बैज के पॉपुलर स्कल्पचर्स हैं, इनको अच्छे से लर्न कर लो। अमंग his famous works हैं ये, ठीक है। He also mastered painting. Some of his famous paintings include Gossip, Cocks on the Table, Santhal Couple, The Lunch, Swapnamoy etcetera. तो इनकी फेमस पेंटिंग्स हैं रामकिंकर बैज की। ये मत समझना कि ये सिर्फ स्कल्पचर थे तो उनके स्कल्पचर्स ही हो सकते हैं। पेंटिंग्स हैं Gossip, Cocks on the Table, Santhal Couple, The Lunch और स्वप्नमय एक्सेट्रा। नेक्स्ट है Ramkinkar Baij was responsive to the social political changes that were taking place around him. Ramkinkar Baij जो थे सोशल पॉलिटिकल चेंजेस के तरफ बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव थे जो उनके आसपास हो रहे। He created a series of anti war paintings. उन्होंने एंटी वॉर पेंटिंग्स की जो है सीरीज क्रिएट की है 1942 में। और स्कल्पचर हैं जिनका टाइटल है Harvester, was a response to the great Bengal famine of the 1943, जो कि बंगाल फेमाइन 1943 में आया था, ठीक है। हार्वेस्टर जो है उसी का रिस्पॉन्स है। He was also assigned to build the Yaksha Yakshi sculptures that stands outside the RBI building in New Delhi. इसका क्वेश्चन आया हुआ है कई बार कि यक्षा यक्षी के जो स्कल्पचर है वो आरबीआई के ऑफिस के बाहर, बिल्डिंग के बाहर न्यू दिल्ली में, वो किसने बनाए हैं? तो वो राम किंकर बैज ने बनाए हैं। इनको जो है पद्म भूषण से अवार्ड किया गया था 1970 में। है nandlal Bose आ जाते हैं इसके बाद। He was the disciple of Rabindranath Tagore. ये डिसाइपल थे अवनींद्रनाथ टैगोर के, मतलब उनको फॉलो करते थे एक तरीके से, स्टूडेंट थे बेसिकली। His paintings mainly revolve around Indian history and Hindu mythology. जो nandlal Bose हैं इनका वर्क भी जो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में भी लगाया हुआ है, gold leaf and stone colours उन्होंने जो है इलस्ट्रेट कर रखे हैं। उनके ज़्यादातर टॉपिक्स होते थे इंडियन हिस्ट्री और हिंदू माइथोलॉजी, ठीक है। इन्होंने जो है हरिपुरा कांग्रेस 1938 के पोस्टर्स भी बनाए हैं। तो ये nandlal Bose के बारे में तीन चार चीज़ें हैं जो जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था कि अवनींद्रनाथ टैगोर के डिसाइपल हैं, Indian history, Indian Hindu mythology को लेके काम किया है, इलस्ट्रेट किए हैं उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में कुछ कुछ इनके मैन्युस वो हैं इलस्ट्रेशंस, जैसे कि गोल्ड लीफ स्टोन कलर्स का यूज़ करके। एंड उन्होंने जो है पोस्टर्स भी बनाए थे हरिपुरा कांग्रेस ऑफ 1938 के।
सो गाइज आज की वीडियो में इतने क्वेश्चन ही, एंड आई होप आपको डिस्क्रिप्शन जो भी मैंने साथ साथ दिए हैं क्वेश्चंस के mcqs के साथ साथ वो आपको अच्छे लगे होंगे, आपका रिवीजन हो गया होगा। अगर आपने पढ़ रखे हैं ऑलरेडी, नहीं पढ़े हैं तो आप जो है पढ़ना शुरू कर दो इनको अच्छे से। एंड मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.